Hi everyone, welcome and welcome back to my channel. So those who are new, hi my name is Khushboo और आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बेलोरा पेरिस के लीव नो एविडेंस lipstick का रिव्यू। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं इसके पैकेजिंग की। तो पैकेजिंग इनकी काफ़ी अच्छी है, क्लासी सी इसकी पैकेजिंग आपको मिल जाएगी। इस तरह से दिखाई देते रहेगा तो हम लोग को जब अप्लाई करना होता है तो समझ में नहीं आता है कौन सा वाला शेड लगाए, तो यहाँ से आप देख सकते हो और अगर आपको आपके ड्रेस के अकॉर्डिंग ये अच्छा लगता है तो आप अप्लाई कर सकते हो। तो ये चीज़ इसकी अच्छी है। नेक्स्ट इसका जो ये कैप है वो मुझे काफ़ी पसंद आया क्योंकि बिल्कुल गोल्डन कलर का कैप है और बहुत ही ज़्यादा शाइन करता है, तो बहुत ही अच्छा लगता है देखने में। एप्लीकेटर की बात करें तो एप्लीकेटर भी इसका काफ़ी अच्छा है, बहुत ही स्मूथली इससे अप्लाई हो जाता है, बहुत ही ईजी हो जाता है इससे लगाना। काफ़ी अच्छा एप्लीकेटर इन्होंने इसके साथ दिया है। सो, अगर हम लोग इसके पैकेजिंग की बात करें तो मस्त सी पैकेजिंग इसकी है। नेक्स्ट हम लोग अगर बात करते हैं कि मेरे पास शेड कौन सा है, तो जो मेरे पास शेड है वो है नाइनटीन वाइल्ड पीचेस। तो जो मैंने अभी अप्लाई करके रखा हुआ आप देख सकते हो। तो ये मेकअप के साथ इसका लुक ऐसा आता है, विदाउट मेकअप भी आप इसे अप्लाई कर सकते हो, बहुत ही अच्छा इसमें आपको लुक मिल जाएगा। इसमें और भी कई सारे शेड हैं और मेन इसमें ये चीज़ है कि इंडियन स्किन टोन के लिए ही बनाया गया है, तो हमारे टोन के अकॉर्डिंग बहुत सारे शेड इसमें मिल जाएंगे। ठीक है, अब देख लेते हैं कि इसमें और क्या-क्या चीज़ें हैं। तो सबसे पहले तो ये क्रुएलिटी फ्री है, वीगन प्रोडक्ट है और इसमें कोई भी टॉक्सिक केमिकल ऐड नहीं किया गया है। अब बात करते हैं इसके स्वैचेस की। तो सबसे पहले मैं आपको इसका हैंड स्वैचेस दिखा देती हूँ कैसा है। तो स्वैचेस आप देख सकते हो, कलर जो है वो काफ़ी अच्छा लगता है, मेरे टोन पे तो ये कलर काफ़ी सूट करता है। अगर टेक्सचर की बात करें तो टेक्सचर इसका बहुत ही ज़्यादा क्रीमी टेक्सचर, इसे अप्लाई करने में बहुत ही अच्छा लगता है। लिप को ये हाइड्रेट करके रखती है, तो ये एक अच्छी चीज़ लगी, मतलब एकदम ड्राई आउट नहीं कर देती। जो lipstick होती है लिक्विड lipstick, बहुत सारी ऐसी मैंने देखी है जो बिल्कुल लिप्स को ड्राई कर देती है। काफ़ी ज़्यादा पिगमेंटेड है ये और एक बार ही इसे जब आप लगाते हो तो अच्छा वाला कलर मिल जाता है। मैंने सिर्फ एक बार ही इसे अप्लाई किया है और ये कलर ये आप देख सकते हो आप एक बार का है, तो इसे आप दोबारा अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है, बट इसे री अप्लाई करने की ज़रूरत आपको पड़ेगी, वो मैं बाद में बताऊंगी क्यों। सबसे पहले देखते हैं इसके प्लस पॉइंट और क्या-क्या है। तो प्लस पॉइंट में सबसे पहले ये थर्टी सेकेंड से भी कम टाइम में आप अच्छे से सेट हो जाती है, मतलब आपको ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ता है इसके ड्राई होने के लिए। नेक्स्ट की ये ट्रांसफ़र प्रूफ है, ये बात तो सही है, देखो आप बिल्कुल भी नहीं निकल रही है ये। तो इसे लगाने के बाद मैंने तीन से चार बार पानी पी लिया और साथ ही मैं लंच करके भी आ गई हूँ। लंच करने के बाद यहाँ आप देख सकते हो ये हल्का हल्का यहाँ से निकल गया है और हल्का सा इसका कलर जो है ना फेड हो गया। वैसे मैंने इसे एक ही बार अप्लाई किया था और अब इसे रीअप्लाई करने की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन अगर आप कुछ खाते पीते नहीं हो, मतलब पानी तो पी ही सकते, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट अगर आप कोई मील नहीं लेते हो या कुछ खाते नहीं हो तो ये अच्छे से बहुत टाइम तक रहता है, कोई भी प्रॉब्लम इसमें नहीं आती है। इसके अलावा ये वाटर प्रूफ है। यहाँ आप देख सकते हो कि मैं अपने अ, मतलब हैंड वॉश लगा के मैं इसे निकालने की कोशिश कर रही थी, बट ये फिर भी नहीं निकला।
तो बस इसे एक बार आप अगर रीअप्लाई कर लेते हो दिन भर में तो ये बहुत ही ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग हो जाएगा। कुछ खाने के बाद अगर आपको ऐसा लगता है कि ये निकल गया है तो इसे रीअप्लाई कर लीजिए। अभी मैंने इसे रीअप्लाई कर लिया है और आप देख सकते हो कि फिर से ये बिल्कुल ब्राइट सा दिखाई देने लग गया है। तो इसे रिमूव करने में भी काफ़ी इजी पड़ता है ये, ऐसा नहीं है कि ये वाटर प्रूफ है, ट्रांसफ़र प्रूफ है, तो इसके लिए आपको अलग से एक रिमूवर लेने की ज़रूरत पड़ेगी इसे रिमूव करने के लिए। मेरे पास ये ब्लू हेवन का माइसलर वाटर है और इसी से मैं इसे रिमूव करती हूँ। बहुत ही अच्छे से निकल जाता है और बहुत ही रीजनेबल है ये माइसलर वाटर। इसका रिव्यू आपको मेरे चैनल में देखने को मिल जाएगा, तो आप इसे देख सकते हो। तो इस तरह से आपके पास भी कोई माइसलर वाटर है या फिर मेकअप रिमूवर है तो ये ईजिली रिमूव हो जाएगा, कोई भी आपको प्रॉब्लम इसमें नहीं आएगी। अगर हम लोग बात करें इसके एमआरपी की तो 599 इसकी एमआरपी है, बट ऑनलाइन इसमें आपको बहुत ही अच्छा खासा डिस्काउंट मिल जाएगा और अगर आप सेल का वेट करके इसे लेते हो तो आपको और भी ज़्यादा डिस्काउंट मिल जाएगा। तो ओवरऑल देखा जाए तो काफ़ी अच्छी lipstick है, क्योंकि लगाने के बाद ये बिल्कुल ड्राई नहीं होती, लिप्स पे हैवी नहीं फील कराती है और लिप्स को हाइड्रेट करके रखती है। तो ये सारी चीज़ें मेरे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो, आज के वीडियो में बस इतना ही गाइज, मिलती हूँ फिर मैं नेक्स्ट वीडियो में। ये वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक करना और अभी तक अब मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना।